जय कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे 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 कृष्ण। ओम नमो नारायण, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय माता दी, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। 10 फरवरी से गुप्त नवरात्रि शुरू हो रही हैं, 19 फरवरी तक रहेंगी। बहुत सारे लोगों के मन में ऐसा सवाल आता है कि क्या हम गुप्त नवरात्रि में कोई मंत्र सिद्ध कर सकते हैं क्या? तो बिल्कुल सिद्ध कर सकते हैं। गुप्त नवरात्रि ज़्यादातर साधकों के लिए ही होती हैं, साधु संतों के लिए होती हैं। विशेष अनुष्ठान के जरिए साधु संत या तांत्रिक या जो भी साधक होते हैं मंत्रों को सिद्ध कर सकते हैं। साल में दो बार गुप्त नवरात्रि आती हैं और साल में दो बार सामान्य नवरात्रि होती हैं, तो चार बार नवरात्रियाँ आती हैं साल में। और गुप्त नवरात्रि में साधकों के लिए विशेष अवसर होता है कि जब वो अपने मंत्रों को सिद्ध कर सकते हैं। मंत्र सिद्धि या मंत्र को जपने का विधान ज़्यादातर वही रहता है जो हम संकल्प लेके करते हैं। लेकिन नवरात्रि में कोई भी मंत्र अगर हम जपते हैं या साधना करते हैं तो उसका फल बहुत अधिक मिलता है। मंत्र की शक्ति बहुत तीव्रता से बढ़ती है। सामान्य दिनों में किया गया जप और नवरात्रि में किए गए जप में बहुत अंतर होता है। सामान्य दिनों के मुकाबले नवरात्रि में किए गए जप का कई गुना प्रभाव मिलता है। कभी-कभी तो ऐसा भी हो सकता है कि जितना जप आप छः महीने में कर रहे हैं और नवरात्रि के नौ मही-, नौ दिनों में ही उससे ज़्यादा फल आपको मिल जाता है। मंत्र की संख्या आप अपने सामर्थ्य के अनुसार तय कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप नवार्ण मंत्र का जप करने जा रहे हैं, अगर आप एक माला कर सकते हैं, दो माला कर सकते हैं, पांच माला कर सकते हैं या ग्यारह माला, जितनी माला आप कर सकते हैं, जितनी देर आप अच्छे से जप कर सकते हैं, बैठ सकते हैं, उतना ही संकल्प लेना चाहिए। ज़बरदस्ती का संकल्प मत लीजिए। कई बार कई लोगों ने ऐसे कमेंट्स किया कि गुरुजी मैंने इतना जप का संकल्प लिया था, मैं नहीं कर पा रहा हूँ या मैं नहीं कर पा रही हूँ। तो इतना ज़्यादा संकल्प मत लीजिएगा, जितना आप कर सकते हैं उतना ही करिएगा। जब ऐसा नहीं होता है कि आप बहुत ज़्यादा संकल्प ले लें और उसको ज़बरदस्ती खींचने का प्रयास करें तो उस मंत्र का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, उस जप का उतना प्रभाव आपको नहीं मिलेगा या उतनी शक्ति उसकी जागृत नहीं होगी जितना आप चाहते हैं। तो मंत्र जप अगर आप कर रहे हैं तो उतनी ही संख-, संख्या को निर्धारित करके करें जितना आप कर सकते हैं। ग्यारह माला हो गया, इक्कीस माला हो गया, ज़्यादा सामर्थ्य है आपके अंदर तो आप इकतालीस माला कर सकते हैं, इक्यावन माला कर सकते हैं। करने को तो लोग एक सौ आठ माला भी करते हैं, एक से एक माला भी करते हैं, लेकिन उतना सामर्थ्य होना चाहिए, उतनी आपके अंदर प्राणवायु होनी चाहिए कि जितना आप जप कर सकते हैं।
जप का विधान सीधा ही रहता है, जैसे नवरात्रि में हम माता रानी की पूजा करते हैं, पंचोपचार पूजन करते हैं, वैसे ही उनका पूजन करना है। अगर आप नवार्ण मंत्र का जप कर रहे हैं या जो भी मंत्र जप कर रहे हैं, उससे संबंधित जो सामग्री होती है उस सामग्री के साथ में ही जप करना है। जैसे नवार्ण मंत्र का जप कर रहे हैं तो लाल चंदन की अगर माला हो, अगर आपके पास में उपलब्ध हो तो अच्छा है, नहीं है तो अगर रुद्राक्ष की माला से आप कर रहे हैं तो भी अच्छा है। लाल कलर के वस्त्र, लाल कलर का आसन और माता रानी को चढ़ाने के लिए भोग, जो भी सारी चीज़ें आप सामान्य नवरात्रि में माता रानी को अर्पित करते हैं वो गुप्त नवरात्रि में भी अर्पित कर सकते हैं। ज़्यादा विधि विधान से अगर आप उनकी पूजा नहीं कर पा रहे हैं, अगर उनके लिए आप एक अखंड ज्योत भी जला देते हैं तो भी माता रानी खुश हो जाती हैं, प्रसन्न हो जाती हैं। क्योंकि ये समय सिर्फ साधना का होता है, इसमें ज़्यादा विधान नहीं करते हैं पूजन पूजन के लिए। लेकिन अगर आप करते हैं तो कोई गलत नहीं है, ऐसा नहीं है कि उसका कोई गलत प्रभाव पड़ेगा। लेकिन ज़्यादातर आप अपना फोकस जप पे रखिए, ज़्यादातर अपना फोकस मंत्र जप पे रखिए, जिससे आपकी मंत्र की ऊर्जा बढ़ सके। कुछ व्यक्ति ऐसे होंगे जिनको किसी ने कोई मंत्र नहीं दिया है, जिनके पास में कोई ऐसा मंत्र नहीं है जप करने के लिए, उनको कोई भी मंत्र कहीं से भी उठा के जपने की कोशिश आप मत करिए, क्योंकि कभी-कभी किसी-किसी मंत्र का बहुत दुष्प्रभाव पड़ता है, वो धीरे-धीरे आपके जीवन में पड़ना शुरू होता है और आप उसे समझ नहीं पाएंगे। इसलिए जिनके पास में मंत्र नहीं है वो ओम नमः शिवाय का जप कर सकते हैं। सबसे सात्विक मंत्र है, कोई दुष्प्रभाव नहीं है, बल्कि आपके जो तपोबल की शक्ति है वो बढ़ने लगेगी, जप करने की शक्ति बढ़ने लगेगी, आपका ध्यान अध्यात्म की तरफ खिंचना शुरू हो जाएगा और भगवान शिव से लगाव होना शुरू हो जाएगा। कहीं ना कहीं वो गुरु के रूप में आपको मार्गदर्शन भी करना शुरू कर देंगे। तो जिनके पास में कोई मंत्र नहीं है वो ओम नमः शिवाय का जप करें। बाकी जो मंत्र जपते आ रहे हैं, जो नित्य मंत्र जपते हैं, वो अपने मंत्र की अगर शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं या मंत्र की ऊर्जा को बढ़ाना चाहते हैं तो गुप्त नवरात्रि से अच्छा समय नहीं हो सकता है। कुछ व्यक्ति ऐसे भी हैं जो मंदिर में जाके जप करते हैं। अगर आप मंदिर में जाके जप करते हैं तो उसका भी कई गुना अधिक फल मिलता है। और गुप्त नवरात्रि में अगर आप माता रानी के मंदिर में जाके जप करते हैं तो उसका भी कई गुना अधिक फल आपको मिलता है। गुप्त नवरात्रि में जब आप जप करना शुरू करें तो संकल्प लेना मत भूलें। संकल्प में आप अपनी मनोकामना भी कह सकते हैं। कभी-कभी हमारे जीवन के कुछ कार्य रुके होते हैं, उन्हें पूर्ण करने के लिए आप छोटा सा संकल्प लेके माता रानी के समक्ष जप का प्रण ले लीजिए और पूरी निष्ठा से और पूरे विश्वास के साथ में, पूरे भाव के साथ में माता रानी से जुड़ के जप करिए। और 9 दिनों में अपने विचारों को सात्विक रखिएगा।
मानसिक रूप से ब्रह्मचर्य का पालन बहुत आवश्यक है। शारीरिक रूप से ब्रह्मचर्य का पालन बहुत आवश्यक है। सात्विक आहार आपको ग्रहण करना पड़ेगा। ज़्यादा मसाले वाला भोजन मत करिएगा, लहसुन प्याज वाला भोजन भी मत करिएगा, क्योंकि ये तामसिक विचारों को पैदा करता है मन में। और जप में नियम आवश्यक हैं, क्योंकि जब हम सात्विक रूप में भगवान से जुड़ने का प्रयास करते हैं या किसी भी रूप में कोई भी आप जप कर रहे हो या कोई भी आप अनुष्ठान कर रहे हो, और जब दैवी शक्तियों से जुड़ने की बात आती है तो अगर हम जो जो भी नियम लेते हैं, जो भी नियम का संकल्प लेते हैं, अगर आप उनका पूरी तरह से पालन करते हैं तो दैवी शक्तियाँ बहुत जल्दी प्रसन्न होती हैं। और अगर आप नियमों को तोड़ते हैं तो कहीं ना कहीं आपका जप खंडित हो जाता है। ऐसा नहीं है कि उसका आपको दुष्प्रभाव पड़ेगा, दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है, लेकिन जो प्रभाव आपको मिलने वाला था वो कहीं ना कहीं नहीं मिलता है। तो मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं आप, आप सभी को गुप्त नवरात्रि की। और गुप्त नव-, गुप्त नवरात्रि में जो लोग जप करना चाहते हैं, साधना करना चाहते हैं, अच्छे से करिए। कोई भी मंत्र का जप ऐसे ही मत करिएगा, सात्विक मंत्रों का ही जप करिएगा। जिनके, जिनको मंत्र जप करना नहीं आता है वो नाम का जप कर सकते हैं। भोलेनाथ के नाम का जप करिए, राम नाम का जप करिए, माता रानी के किसी नाम का जप करिए। तो नाम जप में भी उतनी ही शक्ति होती है, उतनी ही ऊर्जा निकलती है। और नाम जप से भी आप अपने नाम जप को सिद्ध, सिद्ध कर सकते हैं, वो भी सिद्ध हो जाएगा। ऐसा नहीं है केवल मंत्र ही सिद्ध होते हैं, नाम भी सिद्ध, सिद्ध होते हैं भगवान के। तो जिस रूप में आप कर सकते हैं उस रूप में करिए। कहने का तात्पर्य है कि किसी न किसी रूप में आप आध्यात्मिक अनुष्ठान से जुड़े रहिए, जिससे आपका आध्यात्मिक मार्ग खुलेगा और आने वाले समय में आपके लिए जीवन में कुछ ऐसी चीज़ें घटित होंगी जो आपके लिए बेहतर होंगी, आपके परिवार के लिए अच्छी होंगी। आपके जीवन में आपको उन्नति का रास्ता दिखाई पड़ेगा, आपके जीवन में आपको मार्गदर्शन होना शुरू हो जाएगा, आपका विजन क्लियर हो जाएगा कि आपको करना क्या है। और बहुत सारी परेशानियाँ, बहुत सारी बाधाएँ जो आपको परेशान कर रही थी, जो आपके जीवन में एक रोड़ा बन के आपको आगे बढ़ने नहीं दे रही थी, वो कहीं ना कहीं रुकना शुरू हो जाएंगी। क्योंकि वो कोई मंत्र अगर आप एक्टिव करते हैं या जागृत करते हैं या उसकी ऊर्जा को बढ़ाते हैं तो वो कहीं ना कहीं आपके जीवन में भी प्रभाव डालता है, आपके चक्रों को भी एक्टिवेट करता है। और उन चक्रों को एक्टिवेट करने के बाद जब वो चक्र एक्टिवेट होते हैं आपके कुंडलिनी के, तो आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियां भी दूर होती हैं। तो बहुत सारे लाभ हैं, जितने लाभ गिनाए जाएं उतने कम हैं। आध्यात्मिक रूप से तो आप आगे बढ़ते ही बढ़ते हैं। आशा ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट्स में जय माता दी, जय श्री कृष्णा या अपने मन के सवालों को जरूर जरूर पूछिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, जय माता दी।